हालो फ्रेंज वालकम टू माई चैनल स्टाडी विद अंकिता आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे तनिश की एक कंट्रोवर्सिल एड के बारे में आप सभी तनिश कंपनी को तो जानती होगे ये एक टाटा ब्रेंड की कंपनी है यान की टाटा जैसे टाटा के नमक आते ह है टाटा की कार्स आती है वेसी टाटा ब्रेंड की कंपनी है तनिश्क जो की ज्वैल्डरी के लिए काफी जानी जाती है अब हुआ क्या मुद्दा कि इन्हों ने एक एड रिलीस की ती जिसकी वजह से काफी कॉंट्रोवर्सी खड़ी हो चुकी है तो इस वीडियो में हम प्रेबर में कि बैक प्रजवार में जो मेला थी रिफों हमारे हिंदूस में ट्रिडिशन है कि जब एक महिला प्रैगनेंट होती है तो हम उससे क्या कते हैं उसकी घौदबराई करते हैं और उसके शबुन भी देते हैं जो बहुओ होती है घर कर रहे थे तब लड़की अपनी सासल से कहती है कि हम आपके घर में य assumptions होती नहीं तो फिर आप इसा क्यों कर रहे हो तो उसमें जो महला हो है मुस्लिम महला वोателей करती है कि यह जो दोटर होती हैं जानकि बेटियां होती हैं उन्हें खुश रखा जाए तब सोचोगे कि इसमें आखिर का बुराई क्या थी और इसमें कॉंट्रवर्सी कहां से आगी इस मुद्दे में जो तनिश में इस एड को रिलीज किया था एक वातमा नाम से इस कैम्पन को रिलीज किया था ताकि जो हिंदू मुस्लिम की जो हमारी उनिकन हैं हम आपस में मिली हुए हैं एकता को दिखाने के लिए यह एड रिलीज की गई थी तो अब इसमें प्रॉब्लम क्या आगी तो जो बाकि ट्रॉलर से उन्होंने क्या कहां उनका कहां यह था कि जो तनिश कंपनी है वो क्या कर रही है लव जिहाद को बढ़ावा दे रही ह है अब इसमें लव जिहाद क्या है लव जिहाद क्या होता है कि जो मुस्लिम लड़के होते हैं वो हिंदू लड़कें को बिलाफ़ लाकर क्या करते हैं उनसे शादी कर लेते हैं और फिर उनसे क्या किया जाता है बाद में जो हिंदू मेला हैं उनका धर्म परिवत्तन करा जाता है जीसे ही बोलते हैं लव जिहाद करना तो जो मतलब से वह क्या करें जी एड़ वाइरल होगी काफी ज्यादा और ने है कि वह मुष्ण किया है कि क्यों हमेशे हिंदु महिला है वह मुस्लिम टिखाया जाता तो इसके जवामें तनिश्क ने क्या किया जो अपनी एड थी उसे वापस ले येगा तरिश्क ने ट्वीटर पर अपने सब्सक्राइब करना लोकल इस चैलेंजिंग टाइम से लिब्रेट दा व्हांने कहा कि जो फिलम है जो की दिखाती थी उसमें काफी जोदा रियक्शन आहीं इस वजह से वो क्या कर रहे हैं जो अपनी एड है उसे वापस ले रहे हैं तो आशा करती हूं आपको यह समझ में आ मैं इस मुद्ध में कुछ लिए अपनी राय रखना चाहूंगी आप समझदार हैं आप समझ सकते हैं कि आखिर कर यह एड गलत थी या फिर नहीं गलत थी तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक करिए शे बाइ